मटर को हम एक साल तक अच्छे से स्टोर कैसे करें, आज की ये जो वीडियो है इसी टॉपिक पर है। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है और मटर को प्रिजर्व करना भी बहुत आसान है। बिना किसी केमिकल के इसे हम प्रिजर्व करेंगे और आपके मटर एक साल से भी ज़्यादा समय के लिए एकदम ऐसे ही ताज़े ताज़े चलेंगे। तो बहुत सारे tips एंड ट्रिक के साथ इस मटर को स्टोर करना सीखेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
हरी मटर को प्रिजर्व करने के लिए लंबे समय तक हमें यहाँ पे छिले हुए मटर लेने हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं आपके जो मटर है वो सारे जो दाने हैं वो सही होने चाहिए। अगर एक भी ख़राब मटर का दाना है तो आप उसे निकाल सकते हैं इस टाइम पे, नहीं तो सारे मटर ख़राब होने के चांस हो जाते हैं। तो ये ज़रूर चेक कर लें। तो मटर को हमें छील लेना है और अच्छे से धो भी लेना है। अब हम एक बर्तन में चढ़ा देते हैं पानी गर्म होने के लिए। जितने आपके मटर है उसके अकॉर्डिंग आप बर्तन लें और पानी डालें इसमें। पानी को हम गर्म होने देंगे, इसी के साथ इसमें शुगर डाल देते हैं दो छोटे चम्मच जितनी। तो दो छोटे चम्मच हमें चीनी डाल देनी है और इसमें मिक्स कर देना है चीनी को। शुगर बहुत ही अच्छा काम करती है मटर को प्रिजर्व रखने में। मटर में हल्की सी स्वीटनेस आ जाती है और वो लंबे समय तक एकदम हरे और स्वादिष्ट बने रहते हैं। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। जैसे ही पानी गर्म होगा आपको बाद में मटर डालने हैं, जब पानी गर्म हो जाए। उससे पहले मटर नहीं डालें, नहीं तो जो मटर है वो ज़रूरत से ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और मशी हो जाएंगे। तो यहाँ पे अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। इसमें शुगर ऑलरेडी डिज़ोल्व है और पानी भी हमारा गर्म है। अब हमें क्या करना है, गैस को हाई कर लेना है और तीन से चार मिनट के लिए इसे अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मटर का ये जो कलर है जैसे हरा दिख रहा है आपको, लंबे समय तक ये हरा ही रहने वाला है क्योंकि हमने इसमें शुगर का इस्तेमाल किया है और मटर आपको छांट के लेना है। अगर आप ये मटर बहुत ज़्यादा पीले से लेंगे तो वो ज़्यादा लंबे समय तक अच्छे नहीं चलते हैं। मटर आपको अच्छे हरे लेने हैं, ताज़े से लेने हैं और मटर का कोई भी दाना ख़राब नहीं होना चाहिए, ये भी चेक कर लेना है। ब्लांचिंग मटर को स्टोर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम डायरेक्टली मटर को छील करके स्टोर नहीं कर सकते हैं, उससे मटर ज़्यादा समय तक नहीं चलते हैं और ख़राब हो जाते हैं, ना ही उनका स्वाद रहता है और ना ही कलर। और अगर हम इस तरह से मटर को स्टोर करेंगे तो जो हमारे मटर हैं वो लंबे समय तक फ्रेश लगते हैं और लंबे समय तक उनका जो कलर है, स्वाद है वो बरकरार रहता है। प्लस इसमें जो विटामिन ए और सी है वो बना रहता है। और मटर को ब्लांच करने से इसके ऊपर की जितनी भी एक्स्ट्रा डर्ट और ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सारे क्लीन हो जाते हैं, जिसकी वजह से भी वो लंबे समय तक चलते हैं। तो यही कुछ खास पॉइंट्स होते हैं जिसकी वजह से हम मटर को अच्छे से ब्लांच करते हैं या किसी भी वेजिटेबल को अच्छे से ब्लांच करना ज़रूरी है लंबे समय तक प्रिजर्व रखने के लिए। अब हम इसे डायरेक्टली डाल देते हैं इस ठंडे चिल्ड पानी में। तो आपको मटर को निकाल के तीन मिनट बाद आप मटर को तुरंत निकाल लें और इसे एकदम चिल्ड पानी में, बर्फ़ वाले पानी में डाल दें ताकि इसकी जो cooking वाला प्रोसेस चल रहा है वो तुरंत इमीडिएटली स्टॉप हो जाए। इस प्रोसेस को हम शॉकिंग बोलते हैं, जिसकी वजह से जो मटर है उनका कलर बना रहता है, टेस्ट भी बना रहता है, प्लस उनकी जो cooking प्रोसेस चल रहा होता है वो बंद हो जाता है। तो ये प्रोसेस हमें ज़रूर करना है और एक मिनट के लिए मैंने इसे एकदम चिल्ड पानी में छोड़ दिया है। तो बस ये एक मिनट ही लगेगा इस प्रोसेस को करने में। आप देख सकते हैं मटर का कलर एकदम रिटेन है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है और मटर हमारे एकदम बढ़िया लग रहे हैं, एकदम ताज़े ही लग रहे हैं, लग ही नहीं रहा है कि हम इन्हें प्रिजर्व करने वाले हैं। आप यहाँ पे इसे छलनी में निकाल दें ताकि जितना भी एक्सेस वाटर है वो ड्रेन आउट हो जाए और उसके बाद हम इसे और अच्छे से सुखाएँगे। तो बस दो मिनट के लिए हम इसे छलनी में छोड़ देंगे। इसके बाद आप इसे सीधा इसे सुखा लें क्योंकि हम इसको अच्छे से स्टोर करने वाले हैं, तो इसलिए सुखाना बहुत ज़रूरी है। मैंने एक बड़ी सी ट्रे ले ली है जिसके ऊपर मैंने ये टिश्यू पेपर्स लगा दिए हैं और इसे मैं फ़ैन के नीचे सुखा दूँगी। आप चाहें तो टिश्यू पेपर की जगह पे कोई कपड़ा ले सकते हैं ताकि इसका जितना भी एक्सेस मॉइस्चर है वो सोख कर ले। इसे मैं पंखे के नीचे सुखाने वाली हूँ, धूप में नहीं सुखाना है। आप इसे पंखे के नीचे छोड़ दें तब जब तक ये सूख नहीं जाता अच्छे से, सारा पानी इसका सूख जाना चाहिए, कोई मॉइस्चर ना रहे इसमें, इस बात का ध्यान रखें, तभी हमारे जो मटर है वो लंबे समय तक फ्रेश रहेंगे। तो यहाँ पे हमारे मटर सूख गए हैं और ये जो फ्रोज़न मटर होते हैं ना वो हल्के से सॉफ्ट होते हैं, मतलब आप इन्हें हाथों से आराम से तोड़ सकते हैं और ये पक बहुत जल्दी जाते हैं। आपने देखा होगा जब भी आप बाहर से फ्रोज़न मटर cooking करते हैं तो वो बहुत जल्दी पक जाते हैं, बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो आप जब भी इनकी cooking करेंगे तो वही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे, समय नहीं लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक सील पैकेज ले लिया है छोटा सा, आप अपने पसंद का कोई भी बड़ा छोटा ले सकते हैं। तो ये मीडियम साइज़ का है, इसमें हम ये मटर सारे स्टोर करेंगे। तो इस तरह के जो सील पैक वाले पैकेजेस आते हैं ये बहुत ही ईजिली मिल जाते हैं, प्लस इनमें जो मटर है वो लंबे समय तक फ्रेश भी रहते हैं। आप इनका जिप लॉक लगा के इन्हें आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इस मटर को इसमें भर दिया है। इसे पूरी तरह से हमें ओवर नहीं भरना है, फुल ना भरे। हमें इस पॉली में मटर को सिर्फ थ्री फोर्थ ही भरना है, फुल नहीं भरना है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ पे इसकी जो एयर है वो निकाल दें। आप देख सकते हैं मैं सील लगाऊंगी ना तो इसमें एयर आ रही है, ये देखिए अगर एयर आ रही है तो आप इसे हल्का सा खोलें, इसकी पहले एयर ज़रूर निकालें, नहीं तो अगर मटर एयर के कॉन्टैक्ट में रहेंगे तो वो जल्दी ख़राब हो जाएंगे, लंबे समय तक नहीं चलेंगे। तो एयर आपको निकाल के इसको अच्छे से इस तरह से फैला के फ्रीज़र में रख देना है। हमें इसे फ्रीज़र में स्टोर करना है, फ्रिज में नहीं करें, जिसमें हम बर्फ़ जमाते हैं ना उसी में स्टोर करें। आपके मटर लंबे समय तक हरे रहेंगे। और आपने देखा इन्हें स्टोर करने का जितना भी प्रोसेस है वो कितना आसान है। हमने बहुत आसान तरीके से पूरा ये जो प्रोसेस किया है बहुत ही ईजिली हो गया है और कम समय में हो जाता है। तो इसी तरह से आप भी घर पे ये फ्रोज़न मटर तैयार कर सकते हैं और जब भी आपको cooking करनी हो आप इन्हें निकालें और कुक कर लें। वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करें।